Hey guys, how are you? Hope कि आप अच्छे होंगे। और आज के video me हम बात करेंगे कि किस तरह से आप GATE Exam का प्रिपरेशन कर सकते हो, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और GATE Exam की प्रिपरेशन करने के लिए आपको क्या टिप्स, ट्रिक और आइडिया चाहिए उसके बारे में भी आप जान सकते हो। तो हम बात करते हैं कि ये जो GATE Exam है, आप लोगों को मैं बता दूं GATE Exam के प्रिपरेशन में काफ़ी पैसे आप खर्च करते हो। अगर मैं कहूँ कि गेट एग्जामिनेशन की जो प्रिपरेशन है वो मैं आपको free में कराऊंगा तो आपको कैसा लगेगा? आप लोग का बहुत सारे लोग हैं काफ़ी लंबे टाइम से मेरे साथ जुड़े हुए हैं। जी गाइस, मैं आपको बता दूं कल यानी कि 2 अक्टूबर को मैं 8 बजे शाम को 8 पी एम लाइव आ रहा हूँ अनअकैडमी पे, और वहाँ पे मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरह से क्लासेस होंगी, किस तरह से चीज़ें होंगी। और आप लोगों को सबको पता है अनअकैडमी पे जो चीज़ें होती हैं बहुत ऑथेंटिक होती हैं, और वहाँ पे आप लोग मेरे को ज्वाइन कर सकते हो 8 पी एम पे, जिससे कि आपकी जो प्रिपरेशन की स्ट्रेटजी और प्लानिंग है वहाँ पे मैं आपके जो डाउट हैं वो क्लियर करूँगा। वहाँ पे जो भी प्रिपरेशन के टिप्स, ट्रिक्स, आइडियाज़ हैं वो आपको साथ शेयर करूँगा, वन ऑन वन आपसे कम्युनिकेट कर पाऊँगा। उसके बाद फिर क्विज अगर आपको कोई चाहिए तो वह क्विज टाइप में भी हम खेलेंगे और बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। तो लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, एक बार जा करके ज़रूर देखिए। एक बात और मैं बता दूं, बहुत सारे लोग हैं जो गेट की प्रिपरेशन करते हैं, लेकिन राइट गाइडेंस, राइट मोटिवेशन या राइट चीज़ों की वजह से वो गेट में क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं गाइस। तो आप जो मिस्टेक कर रहे हो, किन गलतियों के कारण आप गेट में सेलेक्ट नहीं हो पा रहे हो। और मैं बता दूं, अगर आपको कोई फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है, कोई भी कोर्स है, कोई भी चीज़ है फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है, तो I think आपको उसका यूज करना चाहिए और सही से यूज करना चाहिए। जब आप उसका सही यूज करोगे ना, तभी जा करके आप करियर में आगे बढ़ पाओगे। और देखो, बीटेक वालों के लिए गेट एक बहुत बड़ा एक कह लो कि हथियार है। आपको गवर्नमेंट जॉब में जाना है, GATE Exam दो। अच्छी प्राइवेट कंपनियों में जाना है तो भी गेट का एग्जाम दो। एमटेक अच्छी जगह से करना है, आईआईटी से, एनआईटी से, तो भी गेट का एग्जाम दो। तो गेट का एग्जाम आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको इसको इंपॉर्टेंस को समझना पड़ेगा, ठीक है। और उसी इंपॉर्टेंस को समझाने के लिए मैं अनअकैडमी पे आ रहा हूँ। और जो ये मेरी क्लास होने वाली है अनअकैडमी पे, वो 8 पी एम पे है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग वहाँ पे जा करके जुड़ सकते हैं और अपनी गेट की जो स्ट्रेटजी है, जो प्लानिंग है, उसको बूस्ट कर सकते हैं। हम लोग क्या करते हैं ना, लैक ऑफ नॉलेज की वजह से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो गेट में बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं, लेकिन लैक ऑफ नॉलेज की वजह से वो गेट में स्कोर नहीं कर पाते हैं। तो गाइज, अगर आपको गेट में स्कोर करना है, गेट में अच्छे नंबर लेकर के आना, गेट में चीज़ें सही करनी है, तो इन सब चीज़ों पे आपको काम करने की ज़रूरत है। अगर आप सही से काम कर ले गए, अगर ये चीज़ें आपके लिए बहुत अच्छे से प्रोसीड हो गई, तो ऑब्वियसली सोचो ना आपका करियर बल्ले बल्ले है। और एक चीज़ मैं और बता दूं, GATE Exam की जब आप प्रिपरेशन शुरू करते हो, आपको कब प्रिपरेशन करना चाहिए? बहुत सारे लोग हैं कहते हैं नहीं मैं फर्स्ट ईयर में नहीं करूंगा, इंजीनियरिंग सेकेंड ईयर में भी नहीं। बहुत सारे लोगों का माइंडसेट में होता है चलो मैं फाइनल ईयर में जब जाऊंगा तब प्रिपरेशन करूंगा।
तो गाइज ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि आप कब प्रिपरेशन स्टार्ट करते हो। वो टाइम बहुत पहले बीत चुका है जब लोग फाइनल ईयर में आके प्रिपरेशन करते थे। अब वो लोग फर्स्ट ईयर से स्ट्रेटजी बना रहे हैं और उसी स्ट्रेटजी के साथ धीरे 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 आगे बढ़ रहे हैं। तो उस स्ट्रेटजी, उस प्लानिंग को आपको भी एग्जीक्यूट करना पड़ेगा। अगर आप नहीं कर पाते हो तो कहीं ना कहीं आप गेट में अच्छा स्कोर नहीं कर पाओगे। अच्छा स्कोर, गेट क्वालिफाई करना इज नॉट अ थिंग कि आप गेट क्वालिफाई कर जाओ, बहुत बड़ी बात है। गेट बहुत सारे लोग क्वालिफाई कर जाते हैं, लेकिन अच्छा स्कोर वही ला पाता है जो गेट में अच्छे स्ट्रेटजी और प्लानिंग के साथ वहां पे जाता है। तीन घंटे बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। वो तीन घंटे में आप कैसे प्लान करते हो ना, ये बहुत मैंडेटरी है। अगर वो तीन घंटे प्लानिंग सही आपने प्लानिंग करके एग्जीक्यूट कर दिया तो ऑब्वियसली आपकी सरकारी नौकरी पक्की है या आईआईटी में एडमिशन पक्का है, आपकी लाइफ सफल है। नहीं कर पाए तो फिर प्रॉब्लम है। तो ध्यान रखिए कि कल यानी कि दो अक्टूबर को मैं अनअकैडमी पे फिर से लाइव आ रहा हूं। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अपने दोस्तों के साथ, फ्रेंड सर्कल में जहां शेयर कर सकते हैं शेयर करें, ताकि सबको पता चल सके कि गेट में किस तरह से प्रिपरेशन स्ट्रेटजी बनाएं, प्रिपरेशन का टिप्स, ट्रिक्स, आइडियाज किस तरह से रखें, क्या प्लानिंग होनी चाहिए जिससे कि आप गेट में अच्छा स्कोर कर पाओगे। video में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में, और लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन करना मत भूलिएगा। Thank you.